ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। श्रीमद्भागवत द्वितीय स्कंद छठा अध्याय। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, हमारी दस इंद्रियां, मन, प्राण, बुद्धि और इनके अधिष्ठाता देवता, ये सभी इस विराट पुरुष से उत्पन्न हुए हैं। वृक्ष, नदी, पर्वत, समुद्र, स्थावर, जंगम जीव, सुर, असुर, नाग, यक्ष, गंधर्व, किन्नर, चंद्र, सूर्य, ग्रह, नक्षत्र, तारा, कहाँ तक कहें, संसार में जो कुछ दिखाई पड़ता है वह सभी विराट पुरुष भगवान ही है। मैं जिस समय भगवान की नाभि से आविर्भूत हुआ, मैंने यज्ञ की सामग्री भगवान के अवयवों से अतिरिक्त नहीं देखी, अतः उन्हीं से उसका निर्माण किया। पुरुषावयवैरेते संभारा संभृता मया, उसी से भगवान का यजन किया, इसलिए संपूर्ण जगत नारायण में अधिष्ठित है। वे निर्गुण होते हुए भी सृष्टि के समय सगुण हो जाते हैं। उनसे ही प्रेरित होकर मैं सृष्टि करता हूँ। विष्णु पालन करते हैं एवं शिव संहार करते हैं। हे नारद, भगवान से अतिरिक्त संसार में सत असत कोई पदार्थ नहीं, यह निश्चित जानो, क्योंकि ना भारती मेंग मृषोपलक्ष्यते न वै क्वचिन्मे मनसो मृषा गतिः, न मे रसिकाणि पतन्त्य सत्पथे यन्मे हृदि कंठ्यवता धृतो हरिः। मैंने प्रेम से भगवान को हृदय में धारण किया है, इसलिए मेरा मन एवं वाणी, इंद्रियां कभी असत मार्ग में नहीं जाती और ना मिथ्या निर्णय ही करती हैं। हे वत्स, अब मैं उन्हीं विराट भगवान के मंगलमय सुंदर लीला अवतारों का क्रम से वर्णन करूंगा, जो कुसंगवश मनुष्यों के कर्ण कुहरों में चिरकाल से बहते हुए विषयों के प्रवाह को सुखाने वाले हैं। तुम उनका ध्यानपूर्वक श्रवण करो, इससे तुम्हें बड़ी शांति मिलेगी। श्रीमद् भागवत कथा साप्ताहिक के द्वितीय स्कंद का छठा अध्याय समाप्त। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः।